आज का जो हमारा वीडियो है वो है kent RO machine पे। अगर आपकी मोटर लीकेज कर रही है तो आप उसको खुद ठीक कर सकते हैं। एक्चुअली में होता क्या है कि टेक्नीशियन मोटर रिपेयर नहीं करता है, वो नई मोटर लगा देता है। नई मोटर के वो चार्ज करता है 2000 से 2200 रुपये और अपना सर्विस चार्ज करता है 300 रुपये। ऐसे में वो चार्ज करता है पूरे 2500 रुपये और नई मोटर लगा देता है और जो आपकी ख़राब मोटर है वो अपने साथ लेके चले जाता है, क्योंकि ख़राब मोटर पूरी तरीके से रिपेयरेबल होती है। आज के मैं वीडियो में यही बताने वाला हूँ कि आप अपनी मोटर कैसे ठीक कर सकते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ। मेरा नाम है दीपक। यह है मेरी kent RO की मशीन। इस मशीन के अंदर जो मोटर है इसमें से पानी आ रहा है, मगर एग्जैक्टली कहाँ से आ रहा है ये मालूम नहीं पड़ रहा है। इसके लिए पहले मैं हटाता हूँ इसका कवर। मैंने अपना टॉप कवर निकाल लिया है। अब ज़रा मैं आपको थोड़ा पास से दिखाता हूँ। ये जो लीकेज है ये मोटर के हेड पंप में से आ रहा है और ये अच्छा खासा लीकेज है। तो सबसे पहले हम खोल लेते हैं अपनी मोटर, उसके बाद करेंगे इसको ठीक। मशीन के इनलेट और आउटलेट पाइप को कैसे निकालते हैं इस पर मैंने एक वीडियो बनाया है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अगर आपको नहीं मालूम है तो आप पहले वो मेरा वीडियो देख सकते हैं। फाइनली हमने अपनी मोटर खोल ली है। मेरा जो मोटर का वाटर लीकेज हो रहा है ये हेड की तरफ से हो रहा है। ये देखिए, ये है हेड पार्ट, इसकी तरफ से वाटर लीकेज हो रहा है। अब करते हैं इसको ठीक। अब हम अपनी मोटर खोलना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम खोलेंगे इसका हेड। हमने मोटर का हेड निकाल लिया है। अब जो आपको ये ब्लैक पोर्शन दिख रहा है ये पुश फिट रहता है, इसको हाथ से पकड़ के निकाल लीजिए। अब जो ये आपको दिख रहा है वाइट कलर का ट्रायंगल, इसको बोलते हैं पंप सील। इसके अंदर 3 स्क्रू रहते हैं, इसको भी हम खोल लेते हैं। ये मैंने पंप सील बाहर निकाल लिया है। अब हम इसके जितने भी इंटरनल पार्ट हैं उसको अच्छी तरीके से साफ़ कर लेते हैं। जितने भी हमारे प्लास्टिक और रबर के पार्ट्स हैं उसको हम ब्रश से अच्छे से साफ़ कर लेंगे। एक्चुअली ये जो मोटर है ये बाकी मोटर की तरह नहीं होती है। ये मोटर चलती है पानी के प्रेशर से। तो पानी के प्रेशर से चलने से क्या होता है, कभी कभी इसके पार्ट्स में स्केल्स जम जाते हैं, जिसकी वजह से पानी का प्रेशर नहीं बनता है और मोटर में से पानी लीक करने लगता है। हम सारे पार्ट्स को अच्छे से साफ़ कर लेंगे ताकि जितने भी इंटरनल पोर्स हैं वो अच्छे से खुल जाएँ। हमने अपने सारे पार्ट्स को अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब हम करते हैं इनको फिट। जब भी आप मोटर का हेड फिट करें तो थोड़ा प्रिकॉशन लेके काम करें, नहीं तो ये हो सकता है। अब हमारी मोटर पूरी तरीके से फिट हो चुकी है। मोटर को RO में फिट करने से पहले एक बार चेक कर लें कि इसके इनलेट और आउटलेट पाइप काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं।
मोटर एकदम बिल्कुल बढ़िया से काम कर रही है और इसका लीकेज भी पूरी तरीके से रुक चुका है। मैंने मोटर को RO के अंदर फिट कर दिया है। अब मैं इस मशीन को पूरा असेंबल करने के बाद आपको दिखाता हूँ। मेरी RO machine पूरी तरीके से असेंबल हो चुकी है। अब हम इसको करते हैं चेक। मैं ऑन करता हूँ इसका स्विच और आपको दिखाता हूँ इसमें लीकेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अब आप देख सकते हैं इसका लीकेज पूरी तरीके से बंद हो चुका है। अगर आपको RO machine से रिलेटेड कुछ भी क्वेरी है तो आप मुझे मेल या फिर कमेंट करके पूछ सकते हैं। अभी तक के लिए इतना ही। Stay safe and keep watching.